दोस्तों अगर आपके Video Par Views नहीं आ रहा है, 10-15 Views आने के बाद और Views नहीं आ रहा है, तो स्टार्टिंग के टाइम पर सबके साथ ये प्रॉब्लम होता है। मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम हुआ है और आपके साथ अभी हो रहा है। तो स्टार्टिंग के टाइम पर मेरे चैनल का ग्राफ यहाँ पर आप देख सकते हो, मेरे Video पर 2-3 यहाँ पर Views आता था और वो Views मैं खुद यहाँ पर देखता था। उसके बाद धीरे धीरे यहाँ पर मेरे Video पर Views आने लगा। उसके बाद आज के टाइम पर मेरा बहुत सारा ऐसी Video है जिस Video पर मिलियन में Views है, लाखों में Views है। तो स्टार्टिंग के टाइम पर अगर आपके Video पर Views नहीं आ रहे तो आपको क्या करना चाहिए, कौन सा मेथड फॉलो करना चाहिए, और इस Video के अंदर फाइव ऐसी पॉइंट शेयर करने वाला हूं जिस पॉइंट को अगर आप सही तरीके से आपके चैनल पर फॉलो करते हो then guys definitely आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलेगा, आपके Video पर Views आएगा, आपका Video वायरल भी यहाँ पर हो सकता है। तो ये Video आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट Video होने वाला है। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। Video को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं, सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर कर देना और लाइक जरूर कर देना। तो चलिए Video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो भाई लोग सबसे पहले आपको ये समझना बहुत ही जरूरी है, YouTube पर सबसे ज्यादा Views कहां से आता है। दो ही तरीके से सबसे ज्यादा Views आता है, एक YouTube सर्च, दूसरा ब्राउज फीचर। ब्राउज फीचर से तभी आपके Video पर Views आएगा जब YouTube आपका Video को रिकमेंड करेगा, जब आपका Video को प्रमोट करेगा, तभी ब्राउज फीचर से आपका Video पे Views आएगा। ब्राउज फीचर क्या होता है, आप YouTube application को ओपन करते हो, ओपन करने के बाद जितनी जितनी भी आपको वीडियोस आपको वहां पर देखने को मिलता है वो सारा Video YouTube रिकमेंड कर रहा है आपको, आप क्लिक करके उस Video को देखते हो। ऐसे में गाइस उनको बहुत सारा Views आता है। तो ये हो गया पहला तरीका। दूसरा जो यहाँ पर है YouTube सर्च। सबसे पहले यहाँ पर आप छोटा सा एक प्रूफ देख लीजिए, मैंने एक वीडियोस बनाया था। अगर कोई भी ऑडियंस इस टॉपिक को सर्च करेगा YouTube पर, सर्च करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा Video फर्स्ट नंबर पर आ रहा है और इस Video पर यहाँ पर मिलियन में यहाँ पर Views है। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है, स्टार्टिंग के टाइम पर आपको कोशिश करना है ऐसी टॉपिक के ऊपर Video बनाना है जो टॉपिक YouTube पर लोग सर्च करते हैं। तो आपको सबसे पहले सर्चेबल टॉपिक के ऊपर Video बनाना है। तो सर्चेबल टॉपिक आप पता कैसे करोगे, सबसे पहले YouTube पर आपको एक फीचर दिया है रिसर्च। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है, आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, YouTube स्टूडियो को ओपन करना है, then guys जाना होगा एनालिटिक्स। उसके बाद आपको एक रिसर्च का टैब देखने को मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारा आपको टॉपिक देखने को मिल रहा है और इस साइड यहाँ पर देख सकते हो जो सर्च वॉल्यूम है वो हाई है, तो लोग यहाँ पर ज्यादा यहाँ पर सर्च कर रहे हैं इस टॉपिक को। तो इस टॉपिक के ऊपर आप वीडियोस बना सकते हो। और हाँ, एक चीज हमें सबको ध्यान में रखना बहुत ही जरूरी है, जो भी आपका चैनल का कैटेगरी है उसी हिसाब से आपको यहाँ पर टॉपिक सिलेक्ट करना है, उसके ऊपर आप वीडियोस बना सकते हो। और अगर आपका Video एक बार रैंक हो जाएगा तो ऐसे में गाइस आपको बहुत सारा Views मिलेगा, आपका YouTube channel grow होने में यहाँ पर बहुत ज्यादा मदद करता है अगर आपका वीडियो एक बार यहाँ पर YouTube search पे रैंक कर गया। दूसरा जो यहाँ पर मेथड है वीडियो अपलोडिंग टाइम। आपको यहाँ पर सही टाइम पर वीडियोस अपलोड करना बहुत ही जरूरी है। अगर आप सही टाइम पर वीडियोस अपलोड नहीं करोगे, मान लो गाइस ऑडियंस एक्टिव नहीं है उस टाइम पे आपने वीडियोस अपलोड कर दिया तो कौन आपका वीडियो को देखेगा। मान लो आपका जो एवरेज Views यहाँ पर 50 आते, ठीक है, उस टाइम पे लोग यहाँ पर एक्टिव रहते और आपने यहाँ पर ऐसी टाइम सिलेक्ट किया जिस टाइम पे वो ऑडियंस भी यहाँ पर एक्टिव नहीं है, तो ऐसे में गाइस आपके वीडियो पर उतना ज्यादा यहाँ पर स्टार्टिंग के टाइम पर Views नहीं आएगा। तो उसके लिए आपको चेक करना बहुत ही जरूरी है कौन से टाइम पर आपका ऑडियंस ज्यादा एक्टिव है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो यहाँ पर पर्पल कलर ज्यादा है उस टाइम पे मेरा ऑडियंस ज्यादा एक्टिव है, तो उस टाइम पे अगर मैं वीडियोस अपलोड करूंगा तो भाई लोग यहाँ पर चांस बढ़ जाता है ऑडियंस मेरा वीडियो को तुरंत देखे। अगर एक घंटे के अंदर आपके वीडियो पर ज्यादा Views आ जाएगा, थोड़ा सा ही ज्यादा, मान लो आपके एवरेज Views 50 आता है, 100 आ गया, तो YouTube उस वीडियो को और लोगों के पास यहाँ पर रिकमेंड करेगा और लोगों के पास भेजेगा, जिससे आपके वीडियो पर Views आने का यहाँ पर चांस बढ़ जाता है, आपका वीडियो यहाँ पर वायरल भी यहाँ पर हो सकता है। तीसरा जो यहाँ पर पॉइंट है जो कि है वॉच टाइम, और ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप इस चीज को समझ नहीं पाओगे तो आपका वीडियो वायरल होने का चांस बहुत ही यहाँ पर कम हो जाता है। सबसे पहले आपको ये चेक करना होगा आपका वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन कितना है, परसेंटेज कितना है, 10%, 15%, 20% अगर है तो ऐसे में गाइस ऑडियंस आपका वीडियो में क्लिक तो कर रहा है मगर पूरा वॉच नहीं कर रहा है, वीडियो को यहाँ पर स्किप करके जा रहा है। तो ऐसे में इसको ठीक करना बहुत ही जरूरी है। तो सबसे पहले जैसे आप वीडियोस को अपलोड करती हो, 2-3 दिन बाद आपको यहाँ पर ये ग्राफ शो होता है और यहाँ पर आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है, इंट्रो देखने को मिलता है, टॉप मूवमेंट देखने को मिलता है, स्पाइक देखने को मिलता है और लास्ट में आपको एक डीप देखने को मिलता है। डीप ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको पता चल जाएगा कहां पर ऑडियंस वीडियो को स्किप कर रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ग्राफ यहाँ पर नीचे जा रहा है, इसका मतलब इस टाइम पर ऑडियंस इस, इस पार्ट को यहाँ पर नहीं देख रहा है, इस पार्ट को यहाँ पर स्किप करके देख रहा है। तो सबसे पहले आगे जाकर उस पार्ट को आपको सुधारना है। अगर मान लो इस वीडियो के अंदर आप बार बार लोगों को बोलते हो भाई सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दो, तो ऐसे में भी गाइस ऑडियंस उस पार्ट को स्किप करके चला जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर देखना है कहां पर आप गलती कर रहे हो, कहां पर आप मिस्टेक कर रहे हो। उसके बाद इस वीडियो के अंदर थोड़ा बहुत आप यहाँ पर कट कर सकते हो, ट्रिम कर सकते हो उस पार्ट को जिस पार्ट पर ऑडियंस वीडियो को स्किप करके जा रहा है। तो ट्रिम करने के लिए आपको फिर से क्रोम ब्राउजर ओपन करना है, YouTube स्टूडियो ओपन करना है, उसके बाद आपको वीडियोस में जाना है और उस वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको एडिट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। एडिट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद ऊपर आपको ट्रिम का ऑप्शन देखने को मिलेगा और जिस भी पार्ट पर ऑडियंस आपका वीडियो को स्किप करके जा रहा था उस पार्ट को आपको ट्रिम कर देना है। ट्रिम करने के बाद वो पार्ट यहाँ पर डिलीट हो जाएगा, उसके बाद आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद यहाँ पर काफी हद तक आपका वीडियो का जो ऑडियंस रिटेंशन है वो यहाँ पर ठीक हो जाएगा। अगर वॉच टाइम अगर अच्छा आएगा वीडियो के अंदर तो YouTube उस वीडियो को और लोगों के पास प्रमोट करता है, जिससे आपका वीडियो में भी यहाँ पर Views आने का यहाँ पर थोड़ा सा चांस बढ़ जाता है। क्या पता वीडियो पर वायरल भी यहाँ पर हो जाए। तो ये काम यहाँ पर आप कर सकते हो। और जहां पर भी ये डिप्स हो रहा है, मतलब ऑडियंस वीडियो को स्किप करके जा रहा है, तो आगे से उस पार्ट को आपको नहीं बोलना है, उस पार्ट को आपको सुधारना है वीडियो के अंदर, ठीक है। इस चीज को हमेशा आपको ध्यान में रखना होगा। चौथा जो यहाँ पर पॉइंट है ए बी टेस्टिंग। अब बोलोगे भाई ये ए बी टेस्टिंग होता क्या है? देखो अगर ए काम नहीं किया तो बी को अपनाना पड़ेगा। गाइस आपका वीडियो पर जो थंबनेल होता है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है। अगर थंबनेल आप सही नहीं बनाओगे तो लोग यहाँ पर क्लिक नहीं करेगा। फास्ट जो यहाँ पर इंप्रेशन होता है आपका वीडियो का थंबनेल, आप थंबनेल कैसे बना रहे हो, तो सबसे पहले आपको थंबनेल को अच्छे से बनाना होगा, उसके बाद थंबनेल को आपको ऐड करना है। ऐड करने के बाद वीडियो को पब्लिश कर देना है। पब्लिश करने के बाद आप एक दो दिन वेट करो, देखो आपका वीडियो पर जो सीटीआर है, क्लिक थ्रू रेट जिसको कहते हैं, वो कितना परसेंट यहाँ पर आ रहा है। अगर सीटीआर तीन परसेंट आ रहा है, चार परसेंट आ रहा है, पांच परसेंट आ रहा है, छह परसेंट आ रहा है, तो ऐसे में गाइस आपका थंबनेल उतना ज्यादा यहाँ पर सही नहीं है, लोग यहाँ पर इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे, लोग यहाँ पर क्लिक करके वीडियो को यहाँ पर नहीं देख रहे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बी को अपनाना पड़ेगा। तो आपको दोबारा एक नया थंबनेल बनाना होगा, उस थंबनेल को फिर से आपको ऐड करना होगा। ऐड करने के बाद फिर से आपको देखना है क्या सीटीआर यहाँ पर बढ़ रहा है, लोग यहाँ पर क्लिक करके देख रहे हैं। अगर सीटीआर बढ़ रहा है तो काफी अच्छी बात है। अगर आपका सीटीआर दस परसेंट है, दस परसेंट के ऊपर है, तो ऐसे में काफी अच्छा माना जाता है, काफी हाई सीटीआर है। तो ऐसे में गाइस आपका वीडियो वायरल होने का यहाँ पर चांस काफी ज्यादा यहाँ पर बढ़ जाता है। तो ये चीज यहाँ पर आप कर सकते हो। ए बी टेस्टिंग आप जरूर करना, मैं भी इस चीज को फॉलो करता हूँ और बहुत यहाँ बहुत सारा बड़े बड़े यूट्यूबर इस चीज को भी यहाँ पर फॉलो करता है, तो आप भी यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। नंबर फाइव जो पॉइंट है और ये लास्ट पॉइंट है जो कि काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको यहाँ पर आपके वीडियो पर टाइटल अच्छे से लिखना होगा, डिस्क्रिप्शन अच्छे से लगाना होगा, टेक्स्ट भी अच्छे से लगाना होगा। अगर आप सही से नहीं करोगे ये तीनों चीज तो आपके वीडियो पर यहाँ पर Views नहीं आएगा। तो आपको अच्छे से एसईओ करना बहुत ही जरूरी है। एसईओ का फुल फॉर्म है सर्च इंजिन ऑप्टिमाइजेशन, और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक कंप्लीट वीडियो बना चुका हूं, यहाँ पर आप देख सकते हो। इस वीडियो को जाकर आप जरूर देखना और इस वीडियो को देखने के बाद इजीली गाइस आपके वीडियो पर आप एसईओ कर सकते हो, जिससे आपके वीडियो पर यहाँ पर Views आ सकता है, आपका वीडियो वायरल हो सकता है। तो ये सारा पॉइंट कैसा लगा नीचे कमेंट करके मेरे को जरूर बताना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है जरूर से एक लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं भाई लोग जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।